Hello guys, welcome back to my YouTube channel. दोस्तों आज की इस वीडियो में हम रक्षाबंधन के लिए कुछ इस तरह का पोस्टर बनाना सीखेंगे। अगर आप भी इस तरह का पोस्टर बनाना सीखना चाहते हैं तो इस वीडियो को एंड तक देखिए, कहीं भी स्किप मत कीजिएगा। वीडियो देखने के बाद आप भी बहुत आसानी से इस तरह का पोस्टर बना सकते हैं। तो वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आपसे छोटा सा रिक्वेस्ट करूंगा, अगर आप मेरे काम से होते हैं इंप्रेस तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को कर दीजिए प्रेस। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं विदाउट एनी टाइम वेस्ट। तो दोस्तों इस पोस्टर को बनाने के लिए मैंने जो भी बैकग्राउंड इमेजेस, पीएनजी इमेजेस का यूज किया है उन सारे मटेरियल के जिप फाइल का लिंक आपको मेरे इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा और उसमें जो पासवर्ड लगा हुआ है वो पासवर्ड भी आपको इसी वीडियो में दो जगह पे देखने को मिलेगा। तो आपको वीडियो को पूरा ध्यान से बिना स्किप किए एंड तक देखना है, तभी आपको पासवर्ड मिल पाएगा। नहीं तो आप कमेंट करोगे कि हमें पासवर्ड मिला ही नहीं या फिर पासवर्ड गलत है। तो आपको वीडियो को पूरा ध्यान से बिना स्किप किए एंड तक देखना है। और दोस्तों इस पोस्टर का पीएलपी फाइल आपको हमारे टेलीग्राम चैनल पर बिल्कुल फ्री में बिना किसी पासवर्ड के देखने को मिलेगा। तो आप हमारे टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर सकते हैं, लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है। और दोस्तों इस पोस्टर को बनाने के लिए आपको एक एप्लीकेशन की भी जरूरत पड़ेगी जिसका नाम है पिक्सल लैब। हो सकता है आपके फोन में पहले से इंस्टॉल हो। अगर आपके फोन में एप्लीकेशन इंस्टॉल नहीं है तो आप इसे प्ले स्टोर से ईजिली डाउनलोड कर सकते हो और इस ऐप का लिंक भी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है, तो आप इसे वहां से भी डाउनलोड कर सकते हो। दोस्तों मेरे फोन में ये एप्लीकेशन पहले से इंस्टॉल है, तो चलिए मैं इसे ओपन कर लेता हूँ। पिक्सल लैब एप्लीकेशन ओपन करने के बाद आपके सामने इस तरह का इंटरफेस आता है। यहाँ पे आपको न्यू टेक्स्ट लिखा हुआ मिलेगा। इसको डिलीट करने के लिए ऊपर लेफ्ट कॉर्नर पे डिलीट का एक बटन मिलता है, इस पर क्लिक कीजिए और यहाँ ओके पे क्लिक करके इसको डिलीट कर दीजिए। उसके बाद आपको ऊपर राइट कॉर्नर पे थ्री डॉट का एक ऑप्शन मिलेगा, इस पर क्लिक कीजिए और यहाँ पहले नंबर पे जो ऑप्शन आता है यूज इमेज फ्रॉम गैलरी का, इस पर क्लिक कीजिए और यहाँ से ये वाला बैकग्राउंड इमेज सेलेक्ट कीजिए और ओके कर दीजिए। उसके बाद आपको ऊपर प्लस के आइकन पे क्लिक करना है, फ्रॉम गैलरी में चले जाना है और यहाँ से आपको ये वाला टेक्स्ट पीएनजी सेलेक्ट करना है और ओके कर देना है। इतना करने के बाद आपको थर्ड नंबर वाले टूल पे क्लिक करना है, ए के बगल में स्क्रॉल डाउन करके नीचे आना है और यहाँ पे एक ऑप्शन आता है रिलेटिव साइज का, इस पर आप क्लिक कीजिए और इसके विड्थ को फुल करके ओके कर दीजिए। इतना करने के बाद आपको फिर से ऊपर प्लस के आइकन पे क्लिक करना है, फ्रॉम गैलरी में चले जाना है और यहाँ से आपको ये वाला पीएनजी सेलेक्ट करना है और ओके करना है और इसके भी रिलेटिव साइज को फुल करके ओके कर देना है। देन आपको फिर से ऊपर प्लस के आइकन पे क्लिक करना है और फ्रॉम गैलरी में चले जाना है और यहाँ से आपको खुद के फोटो का पीएनजी लेना है, ओके करना है और इसके भी रिलेटिव साइज को फुल करके ओके करना है और अपने हिसाब से एडजस्ट कर लेना है। उसके बाद आपको दोस्तों यहाँ पे अपना नाम लिखना है नीचे में, तो उसके लिए आपको क्या करना है, फिर से ऊपर प्लस के आइकन पे क्लिक करना है और पहले नंबर पे जो ऑप्शन आता है टेक्स्ट का, इस पर क्लिक कीजिए। तो यहाँ पे न्यू टेक्स्ट लिखा हो जाएगा, इसे आप नीचे ले आइए। उसके बाद आपको इस पर डबल क्लिक करना है। डबल क्लिक करने के बाद इसको इरेज करके यहाँ पे आपको अपना नाम टाइप कर लेना है। तो चलिए पहले मैं अपना नाम टाइप कर लेता हूँ, फिर आपको दिखाता हूँ। नाम टाइप करने के बाद आपको ओके पे क्लिक करना है। ओके पे क्लिक करने के बाद आपको राइट साइड में पतला सा एक डॉट आता है, इस पर टैप करके खींच के आप इसको एक लाइन में एडजस्ट कर दीजिए। उसके बाद नीचे ले आइए। नीचे लाने के बाद आपको सेकंड नंबर वाले टूल पर क्लिक करना है, ए पर स्क्रॉल डाउन करके नीचे आना है और यहाँ पे एक ऑप्शन आता है टेक्स्ट बैकग्राउंड का, इस पर आप क्लिक कीजिए, इसको इनेबल कीजिए और जो भी बैकग्राउंड आप टेक्स्ट में डालना चाहते हैं वो कलर का बैकग्राउंड आप डाल सकते हैं। जैसे आप मैं रेड कलर सेलेक्ट कर लेता हूँ। उसके बाद आपको नीचे आना है, लेफ्ट पैडिंग को थोड़ा सा बढ़ा देना है, राइट पैडिंग को भी थोड़ा सा बढ़ा देना है। उसके बाद आपको ओके करना है। ओके करने के बाद आपको यहाँ पे एक ऑप्शन मिल जाता है ए बी फॉन्ट का, इस पर आप क्लिक कीजिए। इस पर क्लिक करने के बाद जो भी आपका फेवरेट फॉन्ट है वो फॉन्ट आप यूज कर सकते हैं। जैसे यहाँ पे मैं ये वाला फॉन्ट यूज करता हूँ। उसके बाद आपको ओके करना है।
ओके करने के बाद आपको नीचे आना है और यहाँ पे एक ऑप्शन आता है कलर का, इस पर आप क्लिक कीजिए और जो भी कलर आप डालना चाहते हैं वो कलर आप डाल सकते हैं। जैसे यहाँ पे मैं येलो कलर को सिलेक्ट कर लेता हूँ। येलो कलर सेलेक्ट करने के बाद आपको ओके करना है। देन आपको नीचे आना है और यहाँ पे एक ऑप्शन आता है डबल टी लिखा हुआ टेक्स्ट साइज का, इस पर क्लिक कीजिए और इसको अपने अकॉर्डिंग बड़ा कर दीजिए, जैसे मैं यहाँ पे कर रहा हूँ। इतना करने के बाद आपको ओके करना है। ओके करने के बाद आप इस टेक्स्ट को थोड़ा सा एडजस्ट कीजिए अपने तरीके से। इतना करने के बाद आपको नीचे आना है और यहाँ पे एक ऑप्शन आता है टू बैक का, इस पर आप क्लिक कर दीजिए। तो दोस्तों आप देख सकते हैं आपका पोस्टर बनकर रेडी हो चुका है और कुछ इस तरह का आपका पोस्टर बना है। अब इस पोस्टर को सेव करने के लिए आपको ऊपर में शेयर के बटन के पीछे में सेव का एक बटन मिलता है, इस पर क्लिक कीजिए। सेव एज इमेज पे क्लिक कीजिए और यहाँ पे एक ऑप्शन आता है डिफॉल्ट का, इस पर क्लिक कीजिए। और सबसे लास्ट में एक ऑप्शन आता है अल्ट्रा, इस पर क्लिक करके ऊपर सेव टू गैलरी पे क्लिक कर दीजिए। जैसे ही आप इस पर क्लिक करेंगे आपका जो ये पोस्टर है वो अल्ट्रा एच डी क्वालिटी में आपकी गैलरी में सेव हो जाएगा। तो दोस्तों उम्मीद करता हूँ आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए, शेयर कीजिए और इसी तरह वीडियोस देखने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। हम आपसे फिर मिलते हैं एक इंटरेस्टिंग वीडियो के साथ। तब तक के लिए take care, good bye and tata दोस्तों, थैंक यू.